Hello dear students, so this is Anil here. So इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि k की वैल्यू को हमें वन क्यों लेना पड़ा in derivation of Newton second law of motion. So let's get started. So first of all हम यहाँ पर प्रीवियस पार्ट में कुछ स्टेप में मिस्टेक हो गई थी यहाँ पर, और आप में से किसी ने वो मिस्टेक को पॉइंट आउट किया था। So thank you very very much. So वो क्या मिस्टेक थी, मैंने यहाँ पर गलती से आ, यहाँ पर मैंने यहाँ पर टी लिख दिया था, जो कि ये गलत है। ओके, क्योंकि हम यहाँ पर already v minus u divide by T को हम a लिख चुके हैं, a stand for acceleration here. So finally क्या हो जाएगा यहाँ पर, F प्रोपोर्शनल टू हो जाएगा आपका जस्ट एम ए। ओके, और जब भी हम यहाँ पर साइन ऑफ प्रोपोर्शनलिटी को रिमूव करते हैं, जो यहाँ पर अल्फ़ा है ये आपका प्रोपोर्शनल का साइन है। ओके, जब इसको हम यहाँ से हटा देंगे तो हमको यहाँ पर लिखना होगा इक्वल टू और k टाइम्स एम ए। ओके, और मैंने आपको बताया था कि एसआई सिस्टम में k की वैल्यू वन हो जाती है by the definition of unit of force. तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि F is equal to M A. This is a fundamental formula to calculation of force. Okay, so हम यहाँ समझते हैं कि वैल्यू ऑफ वन के की वैल्यू वन क्यों हुई यहाँ पर, तो इसका सीधा आंसर है by the definition of unit of force. Okay, so let me prove it. So हमको यहाँ पर, क्योंकि हम फर्स्ट टाइम किसी फिजिकल क्वांटिटी को डिफाइन किया हमने फोर्स को, और उसको मेजरमेंट करने के लिए हमको फर्स्ट रिक्वायरमेंट होती है यूनिट। तो हमको यहाँ पर यूनिट बनाते हैं फोर्स का। तो यहाँ पर डिफाइन करना है हमको unit of force. Okay, so define हमें ऐसा करना होता है ताकि हमको कैलकुलेशन में आसानी हो जाए। ओके, सो एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर कि मान लो कि आपके पास वन के जी का कोई ऑब्जेक्ट है, उसको आपने एक फोर्स लगाया। ओके, तो उससे क्या हुआ कि यहाँ पर इस वन किलोग्राम ऑब्जेक्ट में वन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का एक्सेलरेशन प्रोड्यूस हुआ। ओके, तो इसको हम कहेंगे कि यहाँ पर वन के जी ऑब्जेक्ट में जब हमने फोर्स लगाने पर वन मीटर पर सेकेंड का एक्सेलरेशन प्रोड्यूस हुआ है, तो हम कहेंगे कि जो फोर्स है वो लगाया है हमने यहाँ पर वन Newton.
तो इस प्रकार से हमने फोर्स ऑफ यूनिट का जो डेफिनेशन है वो इस प्रकार से डिफाइन किया। ओके, कि वन के जी ऑब्जेक्ट में यदि फोर्स लगाने पर यदि वन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का एक्सेलरेशन जनरेट होता है तो वो फोर्स कहलाएगा वन Newton. ओके, सो तो F is equal to देखा था हमने कि k टाइम्स एम ए था, तो हमने फोर्स क्या लगाया था, वन Newton फोर्स लगाया है। ओके, और के किस पे लगाया हमने, वन के जी ऑब्जेक्ट पर, और उसमें कितना एक्सेलरेशन प्रोड्यूस हुआ था, वो था वन मीटर पर सेकेंड का। तो यहाँ से हम क्लियरली देख सकते हैं कि k की वैल्यू आ रही है वन। ओके, सो बहुत ही सिंपल इसका आंसर था by the definition of unit of force. Okay, so इस प्रकार से इसको हमने डिफाइन किया। मान लो इसको हम दूसरे तरीके से डिफाइन भी कर सकते थे। सेकंड वे बताता हूँ आपको मैं। मान लो कि मेरे पास कोई ऑब्जेक्ट है जिसका जो मास है वन के जी है, इस पे मैं फोर्स लगाता हूँ। ओके, वन Newton का फोर्स लगाता हूँ, और इसने क्या किया, वन Newton फोर्स ने इसमें क्या किया, one by two metre per second square का आ, किया, एक्सेलरेशन प्रोड्यूस किया, ठीक है ना। तो यहाँ पर F is equal to K times M A, okay, ऐसा हमने ये डिराइव किया था। तो यहाँ पर वन Newton फोर्स लगाने पर क्या हो रहा है कि किस पे लगाने पर, वन के जी ऑब्जेक्ट पर एक्सेलरेशन प्रोड्यूस हो रहा है वन बाई टू। तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि k की value is come out to be two, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमने यूनिट ऑफ फोर्स को दूसरे वे से डिफाइन किया है, जो कि ये लॉजिकली गलत है। ओके, क्योंकि इससे क्या हुआ कि आपको कैलकुलेशन में आसानी नहीं रहेगी। ओके, सो लॉजिकली ये ठीक है कि जब आपने यहाँ पर <clears throat> one metre per second one K G, one K G object में जब वन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का एक्सेलरेशन जनरेट हुआ तो उसको हमने नाम दिया कि वहाँ पर फोर्स जो लगा है वो लगा है वन Newton. जबकि यहाँ पर क्या हुआ है कि एक के जी ऑब्जेक्ट में जब हम फोर्स लगाते हैं तो उससे क्या हो रहा है कि वन बाई टू का एक्सेलरेशन प्रोड्यूस हो रहा है, उसको हमने नाम दिया है वन Newton, जो कि लॉजिकली गलत है। ओके, लॉजिकली सही नहीं है, क्योंकि इससे कैलकुलेशन में आसानी नहीं रहेगी। ओके, आई होप कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि ये किस प्रकार से हुआ के की वैल्यू वन। अगर आपको समझ नहीं आया है तो I think this is a problem of कि आपको मेजरमेंट सिस्टम समझ नहीं आता, ठीक है। So thanks for watching.